नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विजय कुमार, आप देख रहे हैं comics Pitara चैनल को। तो चलिए दोस्तों, raj comics में देशभक्त tiranga की इस शानदार comics को शुरू करते हैं, जिसका नाम है मौत पीछे पीछे। और ये comics जो है काली बिल्ली का दूसरा भाग है। जिन्होंने इसके पहले भाग को नहीं पढ़ा है वो प्लीज़ हमारे चैनल पर विजिट करें, वहाँ पर आपको प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में tirangacomics नाम से प्लेलिस्ट मिल जाएगी, उस पर क्लिक कर आप इसके पहले पार्ट को पढ़ सकते हैं। तो चलिए इसकी शानदार स्टोरी को शुरू करते हैं। तो आप देख सकते हैं इसका कवर पृष्ठ जो कि कुछ इस तरह का है। ओके, जिंदगी जिसे बचाए रखने के लिए इंसान को सदा संघर्षरत रहना पड़ता है और उस समय तो उसका संघर्ष और अधिक बढ़ जाता है जब वो अपराध से लड़ने का प्रण ले लेता है, क्योंकि ऐसा प्रण लेने वाले को हर कदम पर खड़ी मिलती है मौत, जो उसे जरा भी असावधान देखते ही अपने क्रूर शिकंजे में जकड़ लेती है, ठीक वैसे ही जैसे tiranga को जकड़ा हुआ है। लेकिन मौत के शिकंजे में फंसने का मतलब ये नहीं है कि निश्चित मौत हो गई। ऐसे में अगर समय ना खोया जाए, दिलो दिमाग पर काबू रखा जाए, तो उस मजबूत शिकंजे को तोड़ने का कोई ना कोई रास्ता खोजा जा सकता है, ठीक वैसे ही जैसे tiranga ने खोज लिया था। ये बिल्लियाँ मेरा मांस नोचने के लिए इसलिए उतारू हैं क्योंकि ये भूखी हैं। अगर इनकी भूख मिटाने का कोई दूसरा साधन ढूंढ लिया जाए तो ये मुझे इतना मौका ज़रूर दे देंगी कि मैं पत्थर की इस बिल्ली के मुंह से निकल सकूं। लेकिन कैसे? सामने चूहों का भंडार मौजूद है, लेकिन वो मजबूत पिंजरे में बंद है। पिंजरा खुल जाए तभी कुछ बात बन सकती है, और ऐसे प्रयास करने से पहले मुझे अपना ध्यान कुछ पलों के लिए अपने शरीर पर नोचती बिलिया से हटाकर उस पिंजरे की तरफ करना होगा। tiranga कुछ पलों के लिए भूल गया कि उसका शरीर सैकड़ों पंजों और नुकीली दांतों से नोचा जा रहा है। उसने याद रखा तो बस ये कि उसे अपनी जान बचानी है। शुक्र है पत्थर की इस बिल्ली के मुंह में मेरे हाथ नहीं फंसे हैं। अब मैं अपनी ढाल के चैनल को घुमाकर उसके तेज और मजबूत ब्लेडों को बाहर निकाल सकता हूँ। खट, ढाल उछालकर tiranga ने अपना काम कर दिया था। अब जो करना था किस्मत ने करना था, क्योंकि ये tiranga की किस्मत की ही बात थी कि चकर चकर उसका वो प्रयास असफल होना था या सफल। कड़ाक, किस्मत ने tiranga का पूरा साथ दिया। पिंजरे वाला पिंजरे का ताला कट गया, चूहे आजाद हो गए। ची ची।
और जैसे ही बिल्लियों की नज़र चूहे पर पड़ी, वैसे ही सभी बिल्लियाँ मुझे छोड़कर चूहों की तरफ भाग रही हैं। भागे भी क्यों ना, जब पुलाव सामने हो तो करेले को पूछता कौन है। लेकिन अब इससे पहले कि सभी बिल्लियाँ पुलाव चट करके करेले की तरफ फिर आकर्षित हो, मुझे पत्थर की इस बिल्ली के जबड़े को खोलकर यहाँ से बाहर निकल जाना चाहिए। अब तिरंगा वहाँ नहीं रुका। अपनी कोशिशों और किस्मत से मैं बच गया हूँ, इसलिए अब कैटी जेली अब कैटी जेल जाने से बच नहीं पाएगी। वो कहाँ होगी ये तो मुझे पता नहीं, लेकिन इतना ज़रूर पता है कि उसे ढूंढना मुश्किल नहीं होगा, क्योंकि कैटी नाम की वो बिल्ली देर सवेर वहाँ पहुँचेगी ज़रूर, जहाँ शेरपा, बेनी खान और जुंगाली जैसे चूहे होंगे, और उन्हें ढूंढना ज़्यादा मुश्किल नहीं, क्योंकि उन सभी के घर इसी शहर में है। तिरंगा की कोशिशों से उसे खान, शेरपा, बेनी और जुंगालू के घर तो मिल गए, लेकिन वे चारों नहीं मिल पाए। वे तो अचानक किसी ज़रूरी से वे तो अचानक किसी ज़रूरी काम से शिमला चले गए हैं। लेकिन क्या बात है, आज उनके बारे में बहुत पूछताछ हो रही है। अभी कुछ देर पहले एक लड़की उन्हें पूछते पूछते यहाँ आई थी। ल, ल, लड़की? उसे मैंने ही भेजा था। अच्छा, मैं चलता हूँ। चारों के घर से यही पता चला है कि वे अचानक शिमला चले गए हैं, लेकिन वो लड़की कौन थी जो मुझसे पहले उनके घर पहुंची थी? कैटी। वो लड़की कैटी के सिवा और कोई नहीं हो सकती, और कैटी उन्हें मारने के लिए उनके पीछे शिमला क्या पाताल में भी जा सकती है। इसका मतलब उन चारों की जान खतरे में है। अगर उन्हें बचाना है तो मुझे भी शिमला जाना होगा। लेकिन ये कैसे पता लगे कि वे चारों शिमला में कहाँ गए हैं? आ गया समझ में। चट। तिरंगा को शिमला जाने के लिए थोड़ी तैयारी करनी थी, जबकि कैटी पूरी तैयारी के साथ शिमला पहुंच गई थी। तिरंगा ने बीच में आकर सब गड़बड़ कर दिया, वरना मैं उन चारों की लाशें दिल्ली में ही बिछा देती। लेकिन वे शिमला आ पहुंचे हैं क्योंकि उन्हें मालूम है कि गर्मी के इस महीने में मंदिर से बर्फ छटेगी और वे मंदिर में प्रवेश करके खजाना हासिल कर लेंगे। लेकिन यहाँ उन्हें देवी का खजाना नहीं, मौत मिलेगी, और यहाँ उन्हें बचाने कोई तिरंगा दुरंगा या चौरंगा नहीं आएगा। इसलिए जल्द ही मौत के मुंह में जाएंगे चारों हत्यारे। बिल्ली देवी के मंदिर तक पहुंचने का आम रास्ता हमने इसलिए।
इस्तेमाल नहीं किया क्योंकि उस पर हमें कोई खतरा हो सकता है। ये छोटा रास्ता थोड़ा मुश्किल ज़रूर है, लेकिन हम इससे आराम से मंदिर तक पहुंच जाएंगे। लेकिन मेरी समझ में नहीं आया शेरपा कि तुमने मुझसे और जुंगालू से नक्शे के हिस्से क्यों ले लिए? हम मंदिर के पास पहुंचने वाले हैं बेवकूफ़। अगर नक्शे का अवलोकन अभी से नहीं करेंगे तो मंदिर में पहुंचकर टाइम खराब होगा। इस पुल को पार कर लें, फिर आराम से बैठकर नक्शे के चारों हिस्सों को मिलाकर मंदिर से बिल्लियों के खजाने तक पहुंचने की रणनीति बनाएंगे। पुल कमज़ोर है, एक बार में दो ही आदमी इसे पार कर सकते हैं। पहले मैं और शेरपा जाते हैं, तुम बाद में आ जाना। ठीक है। रस्सी के उस पुल की तरफ बढ़ते शेरपा और बेनी की आंखों में जो शैतानी चमक थी, वो पुल पार करते ही उनके चेहरों पर नजर आने लगी। जानते हो हमने तुमसे नक्शे के हिस्से क्यों लिए? हम चाहते हैं कि बिल्लियों के खजाने के दो हिस्सेदार कम हो जाएं। इस पुल की रस्सी रस्सी को काटते ही ऐसा आराम से हो जाएगा। नहीं बेनी, रुक जाओ। नहीं शेरपा, नहीं। खान और जुंगाली चीखे, लेकिन दौलत के लालची शैतानों पर उन चीखों का कहाँ असर होता। अलविदा दोस्तों, नरक के पहरेदार से हमारी नमस्ते कहना। आ आई। रस्सियों के कटने के साथ ही इन दोनों के शरीर सैकड़ों फुट गहरी खाई में लहरा उठे। उन दोनों ने मुड़कर उन्हें देखना भी गवारा नहीं समझा, लेकिन काश वे मुड़कर देख लेते तो उन्हें पता चल जाता कि नायलो स्टील की वो रस्सी मौत की तरफ बढ़ते जांग मौत की तरफ बढ़ते खान और जुंगालू के शरीर से लिपट गई थी, जो थमी थी tiranga के मजबूत हाथों में। सूरजकुंड के बिल्ली देवी के मंदिर से अगर मुझे ये नहीं पता चलता कि शिमला के मंदिर तक पहुंचने के दो रास्ते हैं, तो मैं इस छोटे रास्ते से मंदिर तक जल्दी पहुंचने की कभी ना सोचता और इन्हें बचाने कभी ना पहुंच पाता। ज़्यादा देर नहीं लगी tiranga को उन्हें ऊपर खींचने और उनके दिलो दिमाग में अपना आतंक बिठा देने में। तुम सब किस चक्कर में हो और कैटी तुम्हारे पीछे क्यों पड़ी है, मुझे बताओ, वरना दोबारा खाई में फेंक दूंगा तुम दोनों को। ऐ, ऐ, ऐसा मत करना tiranga, हम तुम्हें सब कुछ बता देते हैं। फिर दोनों कहने शुरू हुए तो अपने गुनाहों को छिपाकर सब कुछ tiranga को बताकर ही रुके थे। ओह, तो कैटी बिल्लियों के मंदिर का बिल्लियों वाला बिल्लियों का खजाना लूटना चाहती है, इसलिए वो तुमसे नक्शे हासिल करके तुम्हारी हत्या कर देना चाहती है।
मैं उसे ऐसा नहीं करने दूंगा। बिल्लियों के खजाने को मैं बचाऊंगा उससे। फिलहाल तो उस खजाने को तुम्हें हमारे गद्दार साथी शेरपा और बेनी से बचाना है। वे दोनों तेजी से उसकी तरफ बढ़ रहे हैं। सही कहा, मुझे उन दोनों के पीछे जाना है, लेकिन तुम उनके पीछे जाओगे कैसे? आगे बढ़ने का रास्ता तो बंद है। रास्ता मैं बना लूँगा, लेकिन तुम मुझे रेस्ट हाउस में मिलना जहां तुम ठहरे हुए हो। भागने की कोशिश मत करना, मैं तुम्हारे साथियों के साथ जल्द ही वापस लौटूंगा। दोनों हद पर देखते रह गए उस tiranga को जो उस अनोखे रास्ते पर आगे बढ़ रहा था। जल्द ही दोनों की फटी फटी आंखों से ओझल हो गया tiranga, जबकि उन दोनों की फटी फटी आंखों के सामने था कोई और, वो कोई थी कैटी। मैं यहाँ हूँ। जब मौत सिर पर मंडरा रही हो तो आदमी चाहे सातवें आसमान पर भी पहुंच जाए, मौत भी उसके पीछे पीछे वहीं पहुंच जाती है। धाड़, ओफ, बहुत मौत मौत चिल्लाती है तू। अब तू जिंदगी के लिए तड़पेगी और तुझे तड़पाऊंगा मैं। विद्युत की गति से बेनी ने अपनी स्की पैरों में पैरों में डाल ली और उस पर सरसरा उठा। कहने वाले कहते हैं बेनी जब अपने स्की पर होता है तो तूफान उठ रहा होता है। आज ये तू भी देखेगी, लेकिन तू कुछ करने लायक नहीं रहेगी। धड़ाक, बेनी नाम का तूफान तेरी जिंदगी ले उड़ेगा। नक्शा मेरे पास है और बेनी कैट से उलझा हुआ है। ऐसे में मेरे पास मौका है कि मैं अकेला मंदिर तक पहुंचूं और नक्शे की सहायता से वहां से बिल्लियों का खजाना निकालकर यहां से रफू चक्कर हो लूं। शेरपा अपनी जान लेकर भाग खड़ा हुआ था, बेनी की उस जान को छोड़कर जो मुसीबत में फंसने जा रही थी। माना तो तूफान है बेनी, लेकिन तूफान को भी रोकना पड़ता है तब जब उसके सामने पर्वत आ जाए। तूफान की गति से बढ़ते आते बेनी का कैटी का इरादा भापने में थोड़ी देर हो गई, लेकिन वो देरी उसको बहुत महंगी पड़ गई। भड़ाक, आई। रास्ते में आई चट्टान से टकराकर वो कई फुट हवा में उछला। इस बार ने उसे उछाला था कैटी के इस बार उसे उछाला था कैटी के वार ने। धड़ाक। बर्फ फाँकने का बड़ा शौक है तुझे, लेकिन आज तू बर्फ को नहीं, बर्फ तेरी जिंदगी को निकलेगी। म्याऊं म्याऊं। बेनी के टकराते ही बर्फ का वो पिन भरभरा कर टूट गया और बेनी बर्फ में बुरी तरह फंस कर रह गया। अगर भागे हुए शेरपा को पकड़ने की जल्दी ना होती तो मैं तुझे अपने हाथों से तड़पा तड़पा कर मारती। अब ये काम करेंगी मेरी सहयोगी बिल्लियाँ। म्याऊं म्याऊं।
जिधर शेरपा गया था, कैटी उधर तेजी से भाग खड़ी हुई। बेनी के खूंखार बिल्लियों के झुंड के हवाले कर। जैसे जैसे बिल्लियों का हमला तेज होता जा रहा था, वैसे वैसे ही बेनी की चीखें भी तेज हो रही थी। आ! इस कहानी को यहीं समाप्त करते हैं। इसके आगे कहानी पढ़ेंगे इसके पार्ट टू में। तो मिलते हैं इसके दूसरे पार्ट में। तब तक के लिए बाय। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर देना। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ऑल नोटिफिकेशन को सिलेक्ट ज़रूर कर लेना। Thanks for watching my videos.